हेलो बच्टो कैसे हो आता है आप सुरक्षित और स्वस्थ होंगे जैस्री किर्ष्ण जैस्री राम तो आल दे मेंबर एंड फैंबली ऑफ हंसा टिटोरियल इस हिंदुस्तान के सब बच्चों को मेरी तरफ से प्यार चलिए आज आपके सामने हम लाए हैं एक नई वर्क्षी क्लास सैंस साइंस चैप्टर केमिकल रियक्षिन एंड इक्वेशन जो वर्क्षीट नंबर तीन है और इसमें जो कोश्चन होंगे आपके TBSC के टर्म 1 बेस पर कोश्चन होंगे जिसमें टोटल कोश्चन 20 होंगे जिसमें MCQ, Assertion and Reason और Case Steady के कोश्चन होंगे MCQ के 10 कोश्चन, Assertion and Reason के 5 कोश्चन और 4 या 5 कोश्चन और Case Steady के कोश्चन आपके सामने मिलेंगे चलिए हम स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोश्चन और स्टार्ट करने से पहले आप सब मेंबर को मेरी रिक्वेस्ट है प्लीज लाइक, शेर और जिन्होंने सब्स्राइब नहीं किया यह दो चैनल में पहली बारी है प्लीज वो सब्सक्राइब और बेल आइकोन का बटन दवा दिजिए ताकि आपको हर नहीं वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे आपके सामने, चलिए श्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोशन, यह रहा फर्स्ट कोशन आपके सामने चलिए, the following reaction is an example of आपके सामने NH3, प्लस में 502, that gives 4NO, प्लस में H2O, और यह 6, यह 4 तो यह किस टाइब का reaction है, यह आपने बताना है चलिए, स्टार्ट करिए, and your time starts now fast, and in every question, I will give you time to solve जिससे आपकी practice होते रहें, और आपके अच्छे marks की हम उम्मीद करते हैं, आसा है आप 40 में से 40 नमबर लाएं, पूरे बटे पूरे नमबर लाएं चलिए, श्टार्ट करिए, चलिए, यह आपका NH3 से क्या बन रहा है, NO बन रहा है, means removal of hydrogen, removal of hydrogen, hydrogen क्या कर रहा है, हट रहा है, और यह क्या है, Oats से क्या बन रहा है, X2O, means addition of hydrogen, जिसमें removal of hydrogen है, इसका मनला removal of hydrogen का मतलब क्या हो गया, इसमें hydrogen क्या हो रहा है, हट रहा है, removal of hydrogen, means oxidation reaction, यह मेरा क्या है, oxidation reaction, Oxidation Reaction mean यह Oxidation denen और यहां पर क्या है, XO2 से मेरा क्या बन सा गया है H2O Means Addition of Hydrogen, Então Addition of Hydrogen Addition of Hydrogen क्या हूता है Reduction Legend क्या हहता है, Reduction Reaction तो इसमें क्या है, Oxidation Reaction and Reduction Reaction दोनों एक सास वा रहे है, तो हमारा क्या है Redox Galaxy bacon, क्या है और यहाँ पर मेरे पास और यह वxis ने हैट्रोजन को नरी अमोनिया से हटा दिया एखनкаzet बदा दिया है तो साथ में क्या यह displacement reaction क्या यह displacement reaction तो यह जो reaction है यह हमारा क्या redox reaction as well as displacement reaction चलिए अंसर देखते हैं displacement reaction is right combination no क्योंकि combination reaction में दो elements combine होते है single बनता है तो redox reaction तो मेरा option कहुंता है पहला और तीसरा and the option is first and third is c the answer is c तो मेरा पहले का answer क्या हमारे पास c answer है पहले का answer c and now move to question number next next question क्या हमारे सामने question number second यह रहा question number second name the name given to the expression expression of a reaction in the term of formula of the reactant and product means हमारे पास यह reactant और reactant हमारे को क्या होते है आपस में combine होते है यह decompose होते है तो क्या बनाते है product होते है क्या बनाते है product होते है product बनाते है तो reactant reactant वो substance वो element वो compound which take part in chemical reaction और product वो substance वो compound जो chemical reaction के दोरान नया substance बनता है उसे हम क्या बोलते है product तो इसमें क्या रहा है कि हम reactant और product के लिए हम क्या लिखते है formula करते है तो उसे हम बोलते क्या है बोलिए तवास mg प्लस O2 that is MgO यह हम यूज करते है तो क्या बोलते है इस point को जब हम किसी reactant और product को symbol की form में formula की term में express करते है तो उसे हम क्या बोलते है chemical equation symbolic representation of a chemical reaction is known as chemical equation so इसको हम क्या बोलेंगे expression for a reaction is formula reactant and product के लिए क्या बोलेंगे chemical equation बोलेंगे क्या बोलेंगे chemical equation question number second concern chemical equation जिसे हम क्या बोलेंगे representation symbolic representation by using formula for reactant and product is known as chemical equation next question number 3 check करें name the substance oxidized and the reduce कौन सा substance oxidized हो रहा है और कौन सा reduce हो रहा है बताए ज़रा चेक करिए Fe2O3 plus में 3CO that is 2Fe plus में 3CO2 यह हमारे पास reaction है तो कौन सा oxidize हो रहा है और कौन सा reduce हो रहा है तो हमें यह बताना है चलिए बताए यह फटाफट पास अगर हम देखेंगे Fe2O3 से हमारे क्या बन रहा है Fe means removal of hydrogen oxygen removal of oxygen oxygen क्या हो रहा है और CO से CO2 means addition of oxygen oxygen क्या हो रहा है एड हो रहा है जिसमें oxygen add होरा है इसमें oxygen एड हो रहा है इसमें oxygen एड हो रहा है तो यह क्या हो रहा है और CO क्या हो रहा है, Oxidize हो रहा है, तो अंसर क्या है हमारा, FE Oxidize means CO, पहला Oxidize है, दूसरा Reduce है, तो इसका अंसर क्या है, तीसरे का अंसर हमारा B है, Next Question, Question No. 4, पढ़िये, First Question, चलिए, FeSo4 टूटा, टूट गया, टूटने के बाद क्या है, Fe2O3 दिया, So2 दिया, Sulfur dioxide and Sulfur trioxide, तो यह reaction है, कौन से हैं, चलिए देखते हैं, तो FeSo4, FeSo4 जो हमारा, जो हमारा क्या है, 7H2, Water of Crystals, जब इसको हीट करते हैं, तो यह क्या मनजाता है, तो Colorless, FeSo4 बनेगा, तो FeSo4 बनने के बाद क्या होता है, यह Decompose होता है, तो FeSo4 Decompose हुआ, Fe2O3 में, और So2 में, और So3 में, Decompose मीन, एक सिंगल सबस्टांस ब्रेक हुआ, किसमें 2 or more सबस्टांस, 2 or more सबस्टांस, in presence of heat, इसको क्या क्या है, हीट किया, हीट मीन, Thermal Decomposition, Decomposition Reaction है, और Decomposition Reaction कौन सा, Thermal Decomposition Reaction, अब इसमें क्या, Double Displacement, No, Combination, No, Displacement, No, तो कौन सा है, Double Decomposition Reaction, Decomposition Reaction, अगर Thermal लिख देंगे, तो Valence Code, बट इस Decomposition Reaction, क्यों, क्योंकि एक सिंगल सबस्टांस ब्रेक हुआ है, किसमें 2 या 2 से ज़्यादा सबस्टांस में, तो उसे हम क्या बोलेंगे, Thermal Decomposition Reaction या Decomposition Reaction, तो यह हमारा Question No. 4, Move to Question No. 5, पढ़िए, चलिए, PBO, Lead Oxide को किसके सांद रियट क्या, कारवन के सांद, तो क्या बनाया, PBO, Lead, Plus में, कारवन, Monoxide, तो इसमें से Option देखो, क्या है, तो PBO से मेरा क्या बना, PBO बना, तो इसका मनला, Removal of Oxygen, Oxygen क्या हो गया, हट गया, C से क्या बना, CO, Means Addition of Oxygen हो गया, तो इसका मनला यह मेरा क्या हो गया, Oxidize, यह मेरा क्या हो गया, Oxidize हो गया, जो Oxidize होता है, वो किसके तरह करता है, Reducing Agent कि तरह है, Intact as a Reducing Agent, जो Substance Oxidize होता है, जो Substance या जो Compound Oxidize होता है, वो किसके तरह काम करता है, Reducing Agent, और Lead Oxide से हमारा क्या हो गया, oxygen remove हो गया, तो यह मेरा क्या हो गया, reduce हो गया, क्या हो गया यह, reduce, और जो substance और compound reduce होता है, वो हमारा किसका काम करता है, oxidizing agent का काम करता है, किसका काम करता है, oxidizing agent, यह oxidizing agent का काम करा है, यह resisting agent का काम करता है, तो यह हमारा कौन सा reaction है, रेडॉक्स रेक्श्चन है। क्यों, क्योंकि oxidation and reduction take place simultaneously, क्या होता है, take place simultaneously, तो देखते हैं, the reaction does not represent the redox reaction, तो इसका मुलाफ ड़स रेक्शन है, तो इसका मुलाफ नॉट, C is act as a reducing agent, क्या C, reducing agent की तरह काम कर रहा है, C एरा carbon oxidize हो रहा है, reducing agent, तो इसका मुलाफ रेडूसिंग तरह क तो इसमें जो CA वो हमारा क्या है reducing agent की तरह कांग कर रहा है तो next question move करते हैं 6 question पर आपसे request है please like, share और जिन्होंने subscribe नहीं किया है please subscribe the channel for further notification question number 6 करिए जरा फटा फट और ये आपके सामने है when zinc metal is dipped in copper sulfate, जब zinc को किस में डाल देंगे copper sulfate solution में डाल देंगे, तो क्या होगा, बोलिये reaction what will happen, जब zinc को copper sulfate में डाल देंगे the solution remain blue and copper metal get deposited the solution became colorless and red is brown copper metal will deposit no reaction will take place, solution became green and the metal get deposited कौन सांसर है, चेक करिए फटा फट चलिए जब zinc जो है copper sulfate के साथ रेक्ट करता है तो copper sulfate मेरा कौन सा color है, blue color है copper sulfate blue in color, तो zinc जो है copper को हटा देगा तो क्या बनाएगा, zinc sulfate बनाएगा, zinc sulfate और ये जो zinc sulfate है, ये solution क्या हो जाएगा, colorless हो जाएगा, क्या हो जाएगा, colorless colorless क्यों होँआ, क्योंकि zinc ने copper को उसके compound से खटा दिया है और copper क्या हो गया, अलग हो गया, और ये क्या है, red is brown copper ये हमारा क्या है, red is brown copper, red is brown ये हमें जो copper मिला, वो किस color का मिला, red is brown का क्यों मिला क्योंकि जिंक ने copper को displace कर दिया इसका मतला zinc is more reactive than copper therefore this reaction is displacement reaction तो कौन सा अंसर होगा इसका मतला the solution became colorless ये colorless हो गया and brown color is formed तो answer is B, तो 6 का B, B कौन सा है? C, A, B, तो option is C, तो option क्या है मेरे पास? C है, तो option क्या है? C, move to question number 7 चलिए, पढ़िए, reaction between the barium chloride and sodium sulfate is classified as ओ हो, ये तो NCRD का question है और ये आपको आनत ये, barium chloride, बताई ज़रा सावाज करिए, barium chloride, sodium sulfate, दोनों के बीच में reaction होगा तो कौन सा होगा? जबकि ये भी हमारा aqueous है और ये भी हमारा क्या aqueous है? aqueous mean salt solution, तो अंसर मताईए, कौन सा होगा? चलिए जब दोनों compound reactant में aqueous हों, तो हमारा जो ज़्यादा तर जो reaction होता है, वो double displacement reaction होता है two compound in aqueous state, then it will be a double displacement reaction, जिसमें exchange of iron will take place इसमें barium, ba और chlorine, cl, plus और minus, और ये क्या है? sodium, और ये क्या है? sulfate, ये plus और ये minus तो इसका हमना barium किसके साथ react करेगा? sulfate के साथ, barium किसके साथ? sulfate के साथ, barium किसके साथ? barium किसके साथ react करेगा? sulfate के साथ, barium react करेगा sulfate के साथ, और sodium किसके साथ? chlorine के साथ, तो मेरा जो compound बनेगा, वो क्या बनेगा? BASO4 और प्लस में NACL और ये NACL मेरा क्या होगा एक्वास और BASO4 हमारा होगा PPT तो इसका हमारा Double Displacement Reaction जिसमें PPT बन रहा है और ये हमारा इसको हम PPT मीन Precipitation Reaction भी कह सकते हैं या Insolubal क्योंकि Precipitation Reaction क्यों क्योंकि Insolubal Substance is formed during the chemical reaction तो इसमें हमारा Ion of Exchange is take place. Ion का क्या रापस में? अदला बदली हो रहा है. So कॉंसा है? Double Displacement और साथ में? Precipitation Reaction. So कॉंसा है? Decomposition Reaction and No. Combination No. Double Displacement Reaction. Double Displacement Reaction. It is Double Displacement Reaction and Precipitation Reaction. So answer is C. So इसको answer क्या है हमारे पास? इसको answer है हमारे पास C. Question No. 7 का answer C. अब मूँ करेंगे Question No. 8. The color of the solution. किसी solution का color after half an hour आदे गंटे के बाद when iron nail is dipped in copper sweat. ये तो असान है बहुत. फटाफट करके बताईए. सबसे असान कुशन ही है कि iron nail को अगर copper sulfate में डालेंगे What will happen when iron nail is placed in copper sulfate? तो क्या reaction होगा और क्या बनेगा? बोलिए. तो जब iron को copper sulfate के साथ react करेंगे तो क्या बनेगा? iron sulfate और क्या बनेगा? copper बनेगा. इससाना copper sulfate जिसका कलर क्या है? blue और वो blue कलर क्या हो जागा है तो फेड या light green या pale green में change होगा. तो pale green या fade color हो जाएगा क्यों क्योंकि ये displacement reaction है जिसमें iron ने copper को हटा दिया है डिस्प्रेस कर दिया है जिसकी वज़े से उसका color क्या हो गया? fade या pale green या light green बन गया? तो कौन सा option है इसमें? अमसर निस A. 8 का answer हमारे पास A है. अब move to question number 9 ये रहा आपके सामने question number 9 ये कह है matching the following with corresponding response कभी भी match करो तो पहला answer अगर आपका आजाता है और उसमें कोई repeated नहीं है तो उसी को write कर देना है चलिए करिए ये रहा के सामने ये मेरा क्या है oxidation, oxidation reaction, oxidation में किसम होता है इसमें loss of electron, oxidation loss of electron क्योंकि आपने पड़ा है oxidation और ये क्या पड़ा है? reduction, oxidation में क्या होगा? addition of oxygen, removal of hydrogen, loss of electron, loss of electron और इसमें removal of oxygen, addition of hydrogen और gain of electron, gain of electron इसमें electron का loss, इसमें electron का gain तो oxidation क्या हो गया? loss of electron में फर्स्ट का D, फर्स्ट का D, फर्स्ट का C, फर्स्ट का B, फर्स्ट का A तो मेरे खाए answer क्या होना चाहिए? A part, अब बाकी check करने की जरूती नहीं है क्योंकि repeated है निसमें फिर भी आथ देखें, जब oxidation क्या होना है? loss of electron तो reduction क्या और gain of electron तो दूसरे क्या हो गया? A right, फिर تीसरे क्या होना है? reducing agent reducing agent क्या होता है? जो oxidized होता है means जिसमें क्या होगा? automatically electron क्या होंगे? lose होंगे, जो oxidized हो रहा है वो reducing agent की तरह काम करता है means loss of electron C, और फोर्थ का अंसर बसी किया हमारे पास, gain acceptor, means gaining of electron, तो इसका अंसर हमारे पास क्या आ गया, नाइंस का हमारे पास है, option is A, and now move to question number, next, chemical formula of lead sulfate, चरियो फटाफट, what is the chemical formula of lead sulfate, चलिए, हो गया होगा आपका lead means PB, sulfate means SO4, तो lead की valence 2, sulfate की valence 2, cross multiply, तो PB2, SO4 hold twice, और ये 2, ये 2 cut, तो बन गया क्या, PB, SO4, तो मेरा option क्या है, हम जाएंगे option number B पर, तो ये हमारा question number 10, जो lead sulfate का formula, PB, SO4 है, move to question number 11, ये रहा आपके सामने, incorrect, we have to find out incorrect statement, अब ये तो incorrect तो हमें सारे पढ़ने पढ़ेंगे, very good, पढ़िये फटाबट, oxygen is a highly combustible, combustible means बड़ी जल्दी जल जाता है, आग लग जाती है, and hydrogen is supporter for the combustion, hydrogen जलने में help करता है, क्या ये सही है, oxygen and hydrogen both are highly combustible, means hydrogen and oxygen लोग बड़ी जल्दी आख पकड़ लेते हैं, या oxygen and hydrogen both are supporter of the combustion, क्या oxygen लोग येτεरोजन लोग जलने में help करते हैं, सहीता करते हैं, ya hydrogen is highly combustible, hydrogen बड़ी स्टेज जलता है, isolation highly combustible, बड़ी जल्दी आख पकड़ लेता है, और oxygen क्या करता है, combustion में support करता है, तो बतेए, कौन सा incorrect है, तो मेरे को जो correct लग रहा है, वो D लग रहा है, इसलिए D सही है, बाकि सारे क्या है, incorrect, A b incorrect, B b incorrect, C b incorrect, only D is correct, तो इसने क्या पुछा है, incorrect, incorrect कौन से है, A, B and C, तो देखिए A, B, C कौन सा है, हमारे पास, A, B, C option है हमारे पास, कुछ में, A में, तो हमारा answer क्या आगया, A आगया, अब move करेंगे question number 12 में, यह रहा, 11 से 15, यह sorry 12 है, 12 से 15, जो statement है, वो किसके है, assertion region के, यह पहले कर चुए हैं, कि अगर A and R दोनों सही हैं, और R is the correct explanation of A, यह मैं पहली बता चुका हूँ कि R is the correct explanation A का meaning क्या है, फिर भी देखर देखिजिए, अगर A और R दोनों सही हैं, और R is the correct explanation of A, तो हम A लगाएंगे, assertion and reason दोनों सही हैं, और R is not the correct explanation of A, तो हम लगाएंगे B, अगर A सही true है, B false है, तो लगाएंगे C, अगर A false है, और R true है, तो हम लगाएंगे, अब option में B, और यह question किसे हैं, 12 से 15, means star question आ परा यह है, assertion, पढ़िए, इसमें A, B, या C, या D, कौन सा इसमा option आएगा, carbon dioxide turn, lime water, milky, carbon dioxide, till is the water, till is mean dirt, गंदा, पानी को गंदा करना, चलिए, यह क्या करा है, carbon dioxide turn lime water into milky, कैसे, lime water mean C, A, O, S, hold twice, यह मेरा क्या है, lime water, जिसे हम क्या होते हैं, flake lime, यह मेरा lime water है, इसमें क्या पास किया, मैंने carbon dioxide pass की, तो क्या बन क्या मेरा, C, A, C, O, 3, plus में H, 2, O, evaporate हो गया, तो इसमा मनलब C, O, 3, यह मेरा क्या है, milky, means milky, white, जो क्या है, calcium carbonate, इसमा मनलब carbon dioxide, जब lime water में पास किया, तो क्या बना दिया, milky बना दिया, इसमा मनलब, assumption is right, carbon dioxide, to lose the water, अगर carbon dioxide पानी में पास किया जाए, क्या वो पानी को dirt, पानी को crop कर देती है, no, इसमा मनलब, यह si lyrics, इसमा मनलब, यह मेरा क्या है, गलत है, तो A, correct, A, true है, और reason, गलत है, क्योंकि sih lose गंदा नहीं करता है, क्योंकि cold ring में जा कर carbon dioxide है यह ज़ता है, तो इसका इसमा मनलब, यह गलत है, तो इसमा मनलब, A is correct, true और C is right, तो इसका option क्या होगा? C. क्योंकि A true है, A is true और B is wrong, B क्या है false है, तो option is C. Now question number 13, question number 13, ये रहा आपके सामने. Assession, following the balance, balance chemical equation, पढ़ ये ज़र आंसर बताईए, फटा फट, चलिए, आपका अंसर क्या है, check करिए, balance chemical equation means, इसका मनलब balance chemical equation, chemical equation क्या होता है, symbolic representation of a chemical reaction, balance mean number of atom on reactant side and product side of each element are same, तो इसका मनलब ये सही है, ये हमारी क्या steam है, क्या है, इसका मनलब जब iron steam के सांथ react करता है, तो क्या बनाता है, ferric oxide and hydrogen gas, it is right, क्योंकि matter जब water के सांथ react करता है, तो hydrogen gas release करता है, तो assertion is right, assertion हमारा सही है, reason और ये explanation, so assertion is right, and law of conservation of mass holds the good for the chemical equation, क्योंकि chemical equation का balance होना जरूरी है, क्यों, to obey the law of conservation of mass, law of conservation mass को obey करने के लिए chemical equation का balance होना जरूरी है, तो इसका मनलब ये सही है, और reason is the correct explanation of A, तो इसका मनलब ये सही है, तो हमारा answer क्या आएगा, A आएगा, क्या आएगा, A, A and R both true, और R is the correct explanation of A, तो इसलिए answer क्या आएगा, इसका A, move करते है, question number 14 पर, ये रहा आपके सामने, first, चलिए, to dilute the sulfuric acid, acid is added to water not water to acid, अगर हम dilute करते हैं, क्या, acid को dilute करते हैं, तो acid को पानी में डालना चाहिए, ना कि पानी को acid में, हमें acid को हमें किसम डालना चाहिए, acid we have to add in water, in water, ना कि water को acid में, तो इसका अनलब क्योंकि acid और water के बीच में जो reaction होता है, वो highly exothermic reaction होता है, ये reaction इतना ज्यादा exothermic होता है, कि इसमें large amount of heat produce होती है, तो इसलिए, ये हमेशा acid को किसम मिलाना चाहिए, पानी मिलाना चाहिए, अगर गलती से हमने, पानी को acid में मिला दिया, तो mixer क्या होगा, mixer क्या होगा, splash out होगा, और mixer splash out होने से क्या होगा, जल भी सकता है हमारा किसी बाडी में पार्ट में वो इस स्प्लैस है छीटें जो है वो हमारे इस पर गिर सकती है एंड को स्टू बर्थ इसलिए हमेशा पानी को एसटी में नहीं मिलाना चाहिए एसीड को पानी में मिलाना चाहिए और तो इसका मंदर is right specific water is quite large specific it means to absorb जो पिटे एनगी लोग लिशिश करेता है काफी जादा है किसकी water की तो इसका उन्दर assertion is right and reason is right. तो reason is the correct explanation of A. तो इसका option क्या आजाएगा हमारे पास? A option आजाएगा. क्या आजाएगा? A आजाएगा. तो इसका option है हमारे पास A. Question number 15. Calcium carbonate is heated to give calcium oxide and water. on heating the calcium carbonate decomposition reaction will take place. देखिया answer कौन सा इसका? फास्ट बताएगे. चलिए. आपने देखागा calcium carbonate CACO3 को जब हम heat करते हैं तो क्या हम देता है? CAO plus में carbon dioxide. ये कैमेरा? Decomposition reaction. ये में देता है quick climb और carbon dioxide. तो इसका मतलब calcium carbonate को जब हमने heat किया तो calcium oxide और water दिया तो इसका मतलब ये मेरा गलत है. तो A is wrong. A हमारा क्या है? Wrong है. And now move to on heating calcium carbonate. calcium carbonate को heat किया. Decomposition reaction take place. Decomposition होगा. तो ये सही है. इसका मतलब A assertion is wrong and reason is right. तो इसका मतलब हमारा option क्या हो जाएगा? D हो जाएगा. क्या हो जाएगा? Option is D. तो 15 का option होगा हमारे पास D. And now to move to question number 16 से लेके 20 तक जो मेरे क्या है? Case steady based question है और जिसे हम आगे discuss करेंगे और आप answer इसके बताते रहना. तो देखो. ये क्या है? Electrolysis. Electrolysis का मतलब है जब हम electric current pass करते हैं किसी solution में और उस solution में हम दो roll रखते हैं. एक cathode और एक anode. और anode हमेरा act as it क्या करता है positive charge, positive वाला. और cathode हमारा करता है negative. anode positive क्यों करता है? क्योंकि उसमें हमारे जो आइन से negative ions में जमा हो जाते हैं और cathode में हमारे कौन से जमा होते हैं? positive ion. मीज़ क्लेक्ट हो जाते हैं. क्योंकि force of attraction की वज़े से. तो electrolysis में हम क्या करते है? electric current. electric current का मतलब क्या है? इसमाना flow of charge. चार flow होते हैं. which take place decomposition. decomposition reaction in which a single substance is split or break out into two or more substance. जब एक single substance, दो या दो से ज़्यादा सबस्टांस में compound में तूट जाता है, तो उसे हम बोलते हैं decomposition reaction. तो electrolysis में current pass करते हैं. किसके लिए to decompose तोडने के लिए? किसको water को decompose करने के लिए? इसमाना water को decompose किया, तो क्या बना? hydrogen और oxygen. इसमें hydrogen के दो क्या हो गया? आपके mole हो गय और oxygen एक मोल हो गया. इसमाना पानी को जब हम decompose करते हैं. हैंच it is the electrolytic decomposition. electrolytic decomposition में the decomposition reaction which take place in presence of heat. जो reaction heat की presence में decompose हो उसे हम energy current, sorry, heat limited electricity की, in presence of electric current, sorry. इस presence of electric current is called a decomposition reaction. the reaction which take place in presence of electric current, in presence of electric current, जो जो, electric current की presence जो उसे हम बोल से electrolytic decomposition, not in presence of heat. जो गल्सी से निगलिया, sorry for that. electrolytic decomposition, the decomposition reaction which take place in presence of electric तो यह हमारा रियक्शन है, में water डिकमपोच हुआ, तो क्या दिया, two mole of hydrogen and one mole of oxygen, इसका हम्दा oxygen की hydrogen जुह है वो oxygen से ज्यादा होगा, collect ज्यादा होगा, कितना collect होगा, double होगा, it means hydrogen is collected double than the oxygen, hydrogen ज्यादा oxygen से ज्यादा collect होगा, double collect होगा, सब्सक्राइब नेगेटिव आएन आते हैं सब familiarMag Hen्ग?, at me this sneeze is the Latino होगा है तो हीसीजन क्लेक्ट होगा और अक्सीजन हेंथा नमारा क्लेक्ट होगा हाज हमारा क्लेक्ट होगा है नमारा क्थ भलुगा ऊक्सिजन हमारा एन और होगा तो हमारा सिश्टीं कोष्चन जिसने दिूरिंग दैङ्ट्रिलाइटिज एलेक्ट्रलाइटिस का मतलब है PASING OF ELECTRIC CURRENT The charge carried out by anode and the cathode respectively जो चार्ज होंगे anode में तो anode का कौन सा चार्ज होगा मैसा Positive लेंगे और cathode का negative क्योंसा होगा हमारा C क्योंकि इसमें negative charge collect होंगे और इसमें positive charge दिखते होंगे तो next question move करते हैं गैस release during the respectively at anode and cathode anode और cathode में during the electrolysis of water में तो anode में कौन सी gas collect होगी और cathode में कौन सी collect होगी तो anode हमारा कौन सा है positive ion लिया और cathode हमने के लिया negative cathode के लिया negative charge और यह anode तो anode positive है तो इसमें कौन से आयन होगे जो negative होगा जो non metal होगा oxygen का charge का आता है negative होता है और cathode means negative charge इसमें कौन से charge हैंगे कौन सा element आएगा कौन सा compound आएगा जो positive charge होगा तो positive charge कौन सा होगा क्योंकि decompose किसका हुआ water का और water का decompose होने पर क्या बना hydrogen plus में हिटोजेन प्लस में ऑक्सिजट तो यह हमारे क्या हो गया यह हैं जो हमारे क्या है और आक्सिजट यह कहां क्लेक्ट होगा इट इस क्लेक्टेट ड है गाएठらい तो यह एनॉड में क्लेक्ट होगा क्योंकि आयन नेगेटिव है और यह कहां क्लेक्ट होगा कैथोड में तो oxygen is collected at anode और hydrogen is collected at cathode तो एनॉड में oxygen और hydrogen तो answer is b 17 का answer b को अब मुझ करेंगे question number 18 पढ़िए ज़ा the volume of gas collected at cathode during the electrolysis of water पढ़िए बताई ये answer कौन सा है सावाज जब electrolysis of water हुआ electrolysis means electrolytic decomposition the decomposition which takes place in presence of electric current so water break हुआ तो हमारे पास hydrogen और oxygen मिला तो देखे which volume of the gas collected at the cathode during the electrolysis जो cathode पर collect हुई cathode पर कौन सी collect हुई चलिए श्टार्ट करते है cathode पर कौन सी हुए हमारी hydrogen gas ये कोई collect cathode है और anode पर कौन सी हुई oxygen ये हुई anode पर collect तो देखे क्या गरा है इसका मतलब hydrogen जो gas है वो oxygen से क्या collect हुई double collect हुई means hydrogen collected double than the oxygen means the gas is collected at cathode is double the volume of gas collected at anode जो gas हमें cathode में collect हुई वो gas जो anode में collect हुई इससे तू टाइम जादा है क्योंकि cathode में कौन सी gas collect हुई हमारी hydrogen और anode में कौन सी हुई oxygen तो hydrogen का जो volume है oxygen के volume से double है it means hydrogen which is collected at cathode is double than the oxygen which is collected at anode तो क्या है double of the volume of gas collected at the anode इसका मलब cathode में जो gas collect हुई वो क्या है double the volume of the gas collected at anode जो gas हमें anode में collect हुई उससे double cathode में collect हुई तो यह हमारा option कौन सा है 18 18 का option हमारा 3 move करेंगे question number 19 which is the most popular method of hydrogen production during the pie chart given below pie chart के इसाफ़ते सबसे ज़्यादा hydrogen हमारी कहां पर collect हो रही है कौन से तरीके से collect हो रही है यह कहा है हमारा methane methane stream से हो रही है यह किसे हो रही है hydrogen gas electrolytes ने यह किसे collect हो रही है whole gasification से यह किसे हो रही है oil refinery से हमारी hydrogen gas बन रही है तो सबसे ज़्यादा hydrogen gas है वह किस तरीके से हमारे पास बन रही है सूचए इसकांदब सावास अगर हम देखें तो जो हमारे पास gas collect हो रही है जो hydrogen gas जो सबसे ज़्यादा produce हो रही है वो green color से जो green colors हो रहा है और green color को क्या रहा है? methane stream reforming methane stream reforming तो इसका अलब methane stream reforming से हमें hydrogen gas ज़्यादा मातला में collect हो रही है तो अंसर के हमारा A है अब move कर रहें last question of case study and the last question of this work sheet and that is 20 spoon is to be silver plated, spoon को क्या करना है? silver plated करना है, उसके ओपर silver की coating करना है जिस metal को हम coated करते हैं, जिसके ओपर हमने paint करना है जिसके ओपर electrolytic करना है, जिसके ओपर electro plating करना है उसको हमेजा क्या लेते है? cathode लेते है हमने electro plating किसी करना है? spoon की करना है तो इस्पून कहा लेंगे हम, इस्पून को हम लेंगे कैथोर्ड में, तो इसका उनलब B या C है, या तो B या C, लेकिन सिल्वर कलर करना है, तो इसका उनलब सिल्वर कलर किस पर करना है, स्पून पर, जो पेंट, जो कोटिंग हमने करनी है, जिसकी कोटिंग करनी है, उसे हमे करने है और किस मेटल की करने है इसलवर की तो इसका मंदब इलेक्रोलाइटिक सोलुशन किसका होने चाहिए इसलवर का ही होना चाहिए तो देखते हैं यह दोनों से इससे कोई मतलब नहीं क्योंकि अगर सिल्वर की कोटिंग नहीं होगी तो कौन सा लेंगे एक्पास इल्वर नाइट्रेट तो कौन सा अप्शन है हमारा वी उप्ष्ण पर जाएंगे तो बी ऑप्षन से हमारा क्या हुआ है स्कून की एलेक्रो फ्लेटी हो जनोने सब्सक्राइब नहीं किया हैं प्लीज शबस्क्राइब कर जिजए थैंक्स एंद जय माता की और भारत माता की जय थैंक्स पर तोड़े प्रदीज जान आग्स